आप संभवतर जानते हैं कि चुटकुले आपके भाषन को कैसे पूरक कर सकते हैं। लेकिन चुटकुले आपके भाषन को विनाशकारी भी हो सकते हैं। चुटकुले एक भाषन के लिए एक वर्दान और समस्या दोनों हो सकते हैं। यदि आप इसके साथ बहुत अधिक अभ्यस्त हैं, तो हास्य का उप्योग करें। यदि ये फिट बैटता है, तो इसे पहले जाजें, वर्गों के बीच ब्रेकर के रूप में उप्योग करना या एक निश्चित बिंदू पर जोड़ देना। एक मज़ेदार और बढ़िया लाइंग या एक ऐसी टिपनी जो अपरासंगिक है, जो आपके पास है उस प्रस्तिती को प्राप्त करने में मदद कर सकती है और लोगों को आपके द्वारा कही गई बातों को याद रखने में मददू द करेगी, बेशक किसी भी मजाक का संबं मदी के साथ का उप्योग कर सकते हैं, अपने भाषन में चुटकुले या हास्य डालने के अलावा आप इन अन्य युक्तियों के साथ अपने सारवजनिक बोलने में सुधार कर सकते हैं, आपको शुरुवात में ही अपने शोताओं का ध्यान खीचने में सक्षम होना इसलिए यह महित्वपून है कि आप सही शुरुवात करें आत्मविश्वा सकूल मुद्रा, वाकपटु बोलने की शैली, मियंत्री, तस्वर और प्रभाव, और आपसे अच्छा, सुविचारित भाषन आपके संदेश की जानकारी स्पष्ट रूप से और तार्किक रूप से विवस्थित होनी चाहिए, जिससे आपके शोताओं को यह कहना आसान हुजाए कि आप क्या कहना चाह रहे हैं चीजों को आसान और सरल रखी जानकारी को छोटे हिस्सों में विभाजत करें और बहां से काम करें उन बिंदूों को हाइलाइट करें जिन्हें आप अपनी दर्शकों को याद रखना चाहते हैं आपका सबसे महत्वकून बिंदू निशकर्ष होना चाहिए निशकर्ष भाषन के स्वर को निर्धारित करता है और श्रोताओं को उन बातों पर सोचने और विचार करने देता है जो आपने अभी कहा है साहितियक उपकरण जैसे की उपधरण कहानिया अलंकारिक प्रश्णिया आश्चर्यजनक तत्यक भाषन के समापन के लिए उपयोग किये जा सकते हैं हालां कि इन उपकरणों को आपके भाषन के विशय से अच्छी तरह से संबंदित होना चाहिए इस निशकर्ष को वित्रित करी स्पष्ट रूप से और धीरे-धीरे है आप बोलते हुए अपने शोताओं से संपर्क बनाये रखी उनके साथ मुस्कुराएं उन्हें उस समय के लिए धन्यवाद दे जो उन्हें आपको दिया है आपको इन सभी युक्तियों को याद रखना चाहिए और नियत समय में आपको यह देखकर आश्चर्य होगा कि इन तक्नीकों में आपकी भविशे में बोलने वाली प्रस्तोतियों में आपकी मदद कैसे की है आपके शोता अंततह आपके द्वारा दी गई जानकारी को समझेंगे और उस जानकारी को वित्रित करनी की आपकी ख्षमता के लिए आपका सम्मान करेंगे